jyoti kalsh chhalke. nain diwane ek nahi mane करे मन।
जब रेडियो की शुरुआत हुई तो पहला लोकप्रिय चैनल बना vividh bharti, जो एफएम आने से पहले तक नंबर वन चैनल था। आज भी लोग vividh bharti सुनते हैं, मगर बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि इस चैनल का आइडिया किसका था, इसे vividh bharti नाम किसने दिया और इसके सबसे मशहूर प्रोग्राम्स hawamahal, jaimala और chhaya geet का नामकरण किसने किया। ये वो कवि और गीतकार थे जिन्होंने 1982 में भारत में खेले गए एशियाई खेलों के थीम सॉन्ग को लिखा। और जब बी आर चोपड़ा महाभारत बना रहे थे तो उसमें भी उन्होंने सलाहकार की भूमिका निभाई। ये थे कवि और गीतकार Pandit Narendra Sharma, जो हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत के ज्ञाता तो थे ही, उर्दू, गुजराती, मराठी और बांग्ला के भी अच्छे जानकार थे। Pandit Narendra Sharma का जन्म 28 फरवरी 1913 में बुलंदशहर के खुर्जा के गांव जहांगीरपुर में हुआ था। उनके पिता जहांगीरपुर गांव के पटवारी थे, मगर कम उम्र में ही उनका देहांत हो गया था। उन दिनों तक राष्ट्रीय आंदोलन जोर पकड़ने लगा था, तो उस माहौल का असर पंडित जी पर भी पड़ा। खुर्जा के एक स्कूल से उनकी पढ़ाई हुई और फिर उन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से इंग्लिश में एमए किया और फिर कुछ एक पत्रिकाओं के संपादकीय विभाग में काम किया। ये आज़ादी से पहले की बात है। उन्हीं दिनों अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी में गांधी जी के भाषणों को हिंदी में ट्रांसलेट करने का जिम्मा उन्हें सौंपा गया। उन्होंने 1937 से नेहरू जी के साथ काम करना शुरू किया और ये सिलसिला तीन सालों तक चला। 1940 में उस समय के वॉयसराय के आदेश पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। ढाई साल जेल में रहने के बाद जब वो वापस लौटे तो कांग्रेस कमेटी का कार्यालय बंद हो चुका था और अब वो किसी काम की तलाश में थे। उन्हीं दिनों बॉम्बे टॉकीज़ में एक ऐसे गीतकार की ज़रूरत थी जो कवि प्रदीप के स्तर का लेखन कर सके। मशहूर साहित्यकार भगवती चरण वर्मा बॉम्बे टॉकीज़ में बतौर स्क्रीन प्ले राइटर काम करते थे, तो उन्होंने Pandit Narendra Sharma को भी मुंबई बुला लिया। लेकिन प्रदीप जी की तरह ही पंडित जी के मन में भी संशय था कि फिल्मी गीत वो भला कैसे लिखेंगे, और ये भी कि फिल्मी गानों में तो ज़्यादातर उर्दू का इस्तेमाल होता है, जबकि वो संस्कृत और हिंदी में लेखन करते आए थे। लेकिन भगवती चरण वर्मा ने उन्हें विश्वास दिलाया कि जितनी उर्दू की ज़रूरत फिल्मी गानों में होती है उतनी उर्दू तो उन्हें आती है। लेकिन तब भी उन्होंने खुद को आजमाने के लिए उर्दू में एक गीत लिखा और पूरी तसल्ली के बाद बॉम्बे टॉकीज़ ज्वाइन किया।
बॉम्बे टॉकीज़ की फिल्म हमारी बात बतौर गीतकार उनकी पहली फिल्म थी। ये वही फिल्म थी जिसमें देविका रानी आखिरी बार फिल्मी पर्दे पर नजर आई थी। हमारी बात के बाद Pandit Narendra Sharma ने दिलीप कुमार की फिल्म ज्वार भाटा में भी गीत लिखे। पचास के दशक में वो आकाशवाणी से जुड़े और रेडियो प्रसारण में अपना अतुलनीय योगदान दिया। सत्रह कविता संग्रह, एक कहानी संग्रह और प्रबंध काव्य लिखकर उन्होंने हिंदी साहित्य में भी अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। साथ ही साथ फिल्मों में भी लगातार गीत लिखते रहे। नरसिंह अवतार, आंधियाँ, afsar, मालती माधव, रतन घर, bhabhi ki churiyan, सुबह जैसी बहुत सी फिल्मों में उन्होंने कई मशहूर गीत लिखे। लेकिन जो उनके सबसे यादगार गीत हैं वो हैं satyam shivam sundaram का टाइटल सॉन्ग और भजन।
Satyam Shivam Sundaram.
यशोमती मैया से बोले नंद लाला।
1982 में आई फिल्म प्रेम रोग में भी उन्होंने एक बहुत ही अर्थपूर्ण गीत लिखा जो आज भी पसंद किया जाता है।
bhanvre ne khilaya phool, फूल को ले गया राजकुंवर।
Pandit Narendra Sharma को साहित्य जगत में जो मान सम्मान प्राप्त था वही मान सम्मान फिल्म जगत में भी हासिल था। वो इतने विनम्र और मिलनसार थे कि जब उनका विवाह सुशीला जी से हुआ तो बड़े-बड़े साहित्यकारों के साथ-साथ दिलीप कुमार, गीता बाली, सुरैया जैसे उस समय के कई बड़े फिल्म स्टार्स भी उनकी शादी में शामिल हुए थे। 11 फरवरी उन्नीस सौ नवासी को Pandit Narendra Sharma को दिल का दौरा पड़ा और उन्होंने हमेशा के लिए आंखें मूंद लीं और उनकी यादों से दुनिया ने। हम कितनी आसानी से लोगों को भुला देते हैं ना। वक्त का पहिया घूमता है और हमारी याददाश्त भी धूमिल कर जाता है। या कहें कि पुरानी यादों पर नए अनुभव अपनी जगह बनाते जाते हैं और पुराना सब किसी धुंध में खो जाता है। ऐसे ही गीतकारों को उस धुंध से निकालने की कोशिश है ये सीरीज़। आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।